IAS और सभी स्टेट पीसीएस को ध्यान में रखते हुए उत्तर लेखन की सबसे प्रभावी जो हमारी कड़ी चल रही है, कार्यक्रम हमारा चल रहा है, उसको अब और बेहतर बनाते हुए आप सभी का लाइव आंसर राइटिंग सेशन अब प्रारंभ होता है। आप सभी लोग इस कार्यक्रम से जरूर जुड़िए, क्योंकि उत्तर लेखन आपके लिए हमेशा चुनौती बना रहेगा जब तक आप इसको प्रारंभ नहीं करेंगे। तो आप सभी मेरे साथ प्रारंभ कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं जो आंसर राइटिंग कराने जा रहा हूं वो आंसर राइटिंग आठ एग्जामों के लिए है। आठ एग्जामों को अभी मैं टारगेट कर रहा हूं। आठ एग्जाम कौन कौन से हैं ध्यान रखिएगा। देखिए, मुख्य परीक्षा ही सब कुछ है, पहले तो ये दिमाग में बैठा लीजिए। बिना मेंस के कोई फायदा नहीं आपकी तैयारी का, आप बस ऐसे ही तैयारी कर रहे हैं। इसलिए मेंस में भी आंसर राइटिंग ये प्रैक्टिस मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये हम डेली करेंगे, हमारा पर डे का टास्क है, मंडे टू फ्राइडे हमारी ये क्लास रहेगी। अब मैं आपको एक बार बता रहा हूं कौन कौन से एग्जाम है। IAS के एग्जाम की आंसर राइटिंग रहेगी, अभी मैं पूरा फॉर्मेट डिस्कस करने वाला हूं आपको। यूपीपीसीएस एग्जाम की आंसर राइटिंग रहेगी, bpsc एग्जाम की आंसर राइटिंग रहेगी। इसके बाद अगला रहेगा mppsc का एग्जाम, इसके बाद अगला रहेगा आपका cgpsc का एग्जाम, ras का एग्जाम, jpsc का एग्जाम, ukpsc exam. टोटल आठ एग्जाम मैं कवर करने जा रहा हूं इस सेशन में। यहां पे ध्यान रखिएगा, पर डे आपको मैं एक क्वेश्चन देकर के जाऊंगा। वैसे पहले ही मैं आपको टॉपिक बता चुका हूं, टॉपिक आपको पहले ही बता दिए जाएंगे किन किन टॉपिक पे आंसर राइटिंग होनी है। यहाँ पे जीएस के जितने भी आपके पेपर हैं और साथ में आपका जो निबंध का पेपर है, इन दोनों को लेकर आंसर राइटिंग हम करेंगे। जीएस, निबंध और हिंदी, समान हिंदी को भी मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत पढ़ाऊंगा आपको। हर वीक में एक टास्क और थोड़ा बहुत चीजें आपकी यहाँ पे होंगी और पत्र लेखन। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जीएस आपकी पूरी कवर होगी, जितने भी पेपर हैं, जितने भी सब्जेक्ट हैं, सारे सब्जेक्ट लेकर के चलूंगा यहाँ पे जीएस में। मैं एक बार आपको दिखा देता हूं, एक बार आपको दिखा देता हूं कि अल्टीमेट मैंने क्या प्लान किया है। और फिर अभी मैं आपको पहले बताऊंगा कि एग्जाम वाइज डिमांड, डिमांड क्या है। आप लोगों को पर डे दो क्वेश्चन लिखने होंगे। एक क्वेश्चन आप मेरे साथ लिखोगे, टॉपिक सेम रहेगा। जैसे एक टॉपिक मैंने यहां पे आपको लिखवाया अभी आंसर राइटिंग में, ठीक है, लाइव आप लोग मेरे साथ आंसर राइटिंग करोगे, ठीक है। और ये वाला टेलीग्राम ग्रुप है, एक टेलीग्राम ग्रुप भी आपको भी दे रहा हूं। जस्ट टेलीग्राम ग्रुप के लिंक को ऐसे मैंने साझा कर दिया azad ias academy के टेलीग्राम पे। और दो क्वेश्चन है, एक तो आप मेरे साथ लाइव लाइव आप मुझे भेजोगे, जब लाइव सेशन चल रहा होगा तो लिखना सीखे वाले ग्रुप में भेजोगे, जब लाइव सेशन नहीं चल रहा होगा तो आप लोगों के लिए अलग-अलग टेलीग्राम ग्रुप बना रखे हैं। आज पहले इंश्योर कर लीजिए कि क्या आप उस टेलीग्राम ग्रुप में जुड़े हैं जो आपके एग्जाम का है। पहली बात, आपको जो आंसर राइटिंग करनी है अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग करनी है, एग्जाम के अतिरिक्त कोई नहीं करेगा। एग्जाम का फॉर्मेट आज मैं सारा बताऊंगा। मैं पिछले एक लंबे रिसर्च के साथ आप लोगों के साथ उपस्थित हुआ हूं। इस बार आंसर राइटिंग इतनी जबरदस्त करेंगे कि कुछ कहने को नहीं, ठीक है। बस अब आप लोग साथ दीजिए और सारे लोग उत्तर लेखन करिए। अब अपनी आदत बनाइए आंसर राइटिंग को लेकर, ठीक है। सभी लोग आदत बनाएंगे। देखो इतने सब्जेक्ट की आंसर राइटिंग रहेगी आपकी। पहले तो पूरा जीएस यहाँ पे कवर कराऊंगा और निबंध भी रहेगा आपका, हिंदी और पत्र लेखन और ऐड कर देंगे, ठीक है।
लाइव आंसर राइटिंग भी रहेगी, एक क्वेश्चन आप घर पे लिखोगे, घर पे वाले को भी भेजोगे आप ग्रुप पे, ठीक है, सभी लोग। और अलग अलग एग्जाम को लेकर के जो तैयारी है अलग अलग बच्चे भेजेंगे, अलग अलग ग्रुप बने सबके। अभी ग्रुप से ज्वाइन कराता हूं आप सभी को। एक तो ias का है आपका, ये मतलब भारतीय इतिहास की आंसर राइटिंग रहेगी, भूगोल के क्वेश्चंस रहेंगे, राज्य व्यवस्था से क्वेश्चन रहेंगे, पर्यावरण आपदा प्रबंधन से क्वेश्चन रहेंगे, विज्ञान प्रौद्योगिकी से क्वेश्चन रहेंगे, इथिक्स से क्वेश्चन रहेंगे, अंतर्राष्ट्रीय संबंध से क्वेश्चन रहेंगे, भारतीय समाज से क्वेश्चन रहेंगे, आंतरिक सुरक्षा, सामाजिक न्याय, शासन व्यवस्था, हिंदी पत्र लेखन, केस स्टडी और साथ में आपका निबंध और हिंदी, ये सबसे जो है आपके क्वेश्चंस मैं बनाने जा रहा हूं, ठीक है। इस सारे टॉपिक्स आप मान के चलिए प्रॉपर हर एक टॉपिक से आपके क्वेश्चंस रहेंगे, ध्यान रखिएगा सभी लोग, ठीक है ना। अब चलिए एक बार एग्जाम वाइज पैटर्न देख लेते हैं कि किस एग्जाम में क्या पैटर्न है, ठीक है। जितने मैंने आपको एग्जाम बताए हैं इन सारे एग्जाम को लेकर के मैं यहां पे आंसर राइटिंग कराऊंगा। आपको सबसे पहले तो ये वाली कॉपी रखनी है, सभी के पास व्हाइट शीट होना चाहिए ऐसा। ये मतलब इसका फॉर्मेट मैंने azad ias academy के ऐप में डाल दिया है, पीडीएफ डाल दिया, आप चाहो तो प्रिंट आउट निकाल सकते हो। यही फॉर्मेट आमतौर पे रहता है। हाँ, कुछ एग्जामों का अलग है, कुछ एग्जामों का अलग है, जैसे कि लाइक ras का थोड़ा सा फॉर्मेट अलग है, mppsc का फॉर्मेट अलग है, ठीक है। वहां पे लाइनिंग वाली कॉपी भी मिलती है कई जगहों पे, तो वो अलग है, लेकिन हम व्हाइट सीट पे प्रैक्टिस करेंगे, लाइनिंग वाली में तो ऑलरेडी आपकी चीजें अच्छी हो जाएंगी, ठीक है। जहां पे लाइनिंग वाला कॉन्सेप्ट है वहां पे आप लोग कर सकते हो, मैं उसके लिए नहीं बोलूंगा, लेकिन व्हाइट सीट पे प्रैक्टिस करो, ज्यादा बेहतर रहेगा। तो ये white A four size paper होना चाहिए आपका, दोनों तरफ मार्जिन खींचा होना चाहिए, ठीक है। जो लोग जो है प्रिंट आउट नहीं निकलवाना चाहते हैं, आपके पास ए फोर साइज का बंडल होगा, ए फोर साइज होगा ना आप लोगों के पास, तो ए फोर साइज के पेपर पे पर डे दो क्वेश्चन लिखने, एक क्वेश्चन मेरे साथ और सेम क्वेश्चन कैसे करेंगे, शब्द अलग अलग रहेंगे दोनों के, ठीक है। किसके क्या क्या शब्द रहेंगे, पहले तो देखो मैं आपको शुरुआत में टॉपिक बता दूंगा, अब एक एक करके लिखते जाना। ias वाले सबसे पहले देखो, ias वालों का क्या है, ias वालों के दो प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। एक आते हैं 150 शब्दों में 10 क्वेश्चन 10 अंक के, ठीक है। दूसरा आते हैं 250 शब्दों में 10 क्वेश्चन 15 अंक के। तो ये दो प्रकार के क्वेश्चन आपके आते हैं, सभी लोग अपने अपने लिखेंगे, ठीक है, और उसी फॉर्मेट पे आंसर राइटिंग करनी है। अब मैं जो आपको यहां पे कराऊंगा, जब मैं आपको क्वेश्चन का टाइमर स्टार्ट करूंगा तो आपको 9 मिनट का 150 शब्द, यानी ये वाली प्रैक्टिस आप करोगे मेरे साथ, ठीक है, इसकी प्रैक्टिस आप मेरे साथ करोगे। लेकिन 250 शब्द आप सेम टॉपिक को घर पे लिखोगे, सेम क्वेश्चन को 250 शब्दों में आप घर पे लिखोगे और उसको ias के टेलीग्राम ग्रुप पे भेजोगे। ias का टेलीग्राम ग्रुप कहां मिलेगा? azad ias academy के टेलीग्राम चैनल पे मैंने सारे ग्रुप्स को एक साथ भेज दिया है और मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा आप लोगों को। बट अभी आप पहले इत्मीनान से सुनिए, ग्रुप में अभी लास्ट में सबको ज्वाइन कराऊंगा, सबको ग्रुप में ज्वाइन कराऊंगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो 150 शब्दों में यहां पे आंसर राइटिंग होगी। ias वाले एक बार बताएं क्या समझ रहे हैं, क्या चाह रहे हैं, क्या मैं कह रहा हूं आपको।
250 शब्द आप घर पे लिखेंगे। एक क्वेश्चन सेम क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन को बदलेंगे नहीं हम, सेम क्वेश्चन को आप 250 शब्दों में अपने घर पे लिखेंगे, ठीक है। तो ये आपके दो क्वेश्चन का फॉर्मेट है। टोटल 250 नंबर का एक पेपर होता है, 20 क्वेश्चन आते हैं, तीन घंटे का टाइम होता है। तो हमारी डेली की प्रैक्टिस ias वाले बच्चों की यही रहेगी, और जो यहाँ पे 9 मिनट का आप प्रैक्टिस करने जा रहे हो वो 150 शब्दों की करने जा रहे हो। घर पे सेम टाइमर लगाना है आपको, थोड़ा सा वहाँ पे मान के चलिए कि 12-13 मिनट आप लेंगे मान लीजिए, तो भी 250 शब्दों में आप उसको लिखने का प्रयास करिएगा। ias वाले डन है ना, ठीक है। अब यूपी पीसीएस वालों के पास आते हैं, फिर किसी के डाउट रहेंगे मैं बाद में ले लूँगा। यूपी पीसीएस वाले बच्चों का देखो दो आप दो प्रकार के आपके शब्द होते हैं। एक तो आपका 125 शब्दों में 10 क्वेश्चन आएँगे 8 अंकों के, ठीक है, और दूसरे 200 शब्दों में 10 क्वेश्चन आएँगे 12 अंकों के। यहाँ पे जो आपकी मैं प्रैक्टिस कराऊँगा वो 125 शब्दों की कराऊँगा। कितने की कराऊँगा? 125 शब्दों की। 200 शब्द आप घर पे करेंगे। यूपी पीसीएस वाले बच्चे लिख लें, यूपी पीसीएस वालों को 225 शब्दों में आप लोगों को यहाँ पे आंसर राइटिंग करनी होगी, यानी ये वाला मैं कवर कराऊँगा, ये आप घर पे करेंगे और फिर यूपी पीसीएस के ग्रुप पे भेजेंगे। जो लाइव आंसर राइटिंग होगी वो तो हमारा लिखना सीखे का ग्रुप है, वो अलग ग्रुप है, ठीक है, लिखना सीखे वाला ग्रुप अलग है। ग्रुपों से अभी मैं सभी से ज्वाइन कराऊँगा, सभी को अपने अपने एग्जाम के ग्रुप से आपको जुड़ना है। ग्रुप की वैसे लिंक मैंने सारी एक साथ बना करके आपको azad ias academy के टेलीग्राम चैनल पे भेज रखी है, लेकिन फिर भी पहले एक बार समझ लो, ग्रुप से भी ज्वाइन करा दूँगा। तो ये यूपी पीसीएस वालों के लिए है। लाइव आंसर राइटिंग लाइव वाला जो हमारा लिखना सीखे वाला ग्रुप है वहीं पे रहेगी। इसके बाद तीसरा जो है वो है bpsc वालों का। देखो bpsc वालों के साथ क्या है, चार टाइप के क्वेश्चन पूछता है, चार प्रकार के क्वेश्चन है आपके। एक तो आपके पूछ रहा है आठ अंकों के क्वेश्चन, आठ अंकों के क्वेश्चन रफली 125 शब्दों में लिखना है। देखो यूपी पीसीएस में भी आठ अंक का क्वेश्चन 125 शब्दों में लिखना है। दूसरा है सात अंकों का क्वेश्चन, तो सात अंकों वाले क्वेश्चन देखो आठ अंकों वाले छह क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, और सात अंकों वाले चार क्वेश्चन आते हैं। थोड़ा जीएस पेपर वन में वो मैथ वाला सेक्शन है, लेकिन मैंने उसको एक साथ कर दिया है। छत्तीस नंबर की मैथ आपके जो है एक क्वेश्चन आपका रहता है उसमें। तो एक तो ये ध्यान रखना, एक टाइप आपका 125 शब्दों में लिखने का है और आठ अंक का क्वेश्चन आता है। अभी ये फॉर्मेट चेंज हुआ है, जब से नया पैटर्न आया ना उसी में फॉर्मेट चेंज किया है। इसके बाद दूसरा आपका आता है 110 शब्दों में सात अंकों का रहता है, ये चार क्वेश्चन इसके आते हैं। और एक रफली 38 नंबर का क्वेश्चन आता है जो कि लगभग साढ़े पांच सौ से 590 शब्द मैंने आइडियली कैलकुलेट किए हैं, लेकिन मान लो साढ़े पांच सौ, पांच सौ शब्द भी लिखना है तो एक मिनी एसे है आपका पूरा प्रॉपर। तो bpsc वालों को एक शब्द सीमा यह है आपकी, और एक आपका 36 अंकों का क्वेश्चन आता है 550 शब्दों में।
यहाँ पे जो आप मेरे साथ आंसर राइटिंग करोगे वो करोगे 125 शब्दों वाली, 9 मिनट का टाइम रहेगा। मैंने एक ऐसा कॉमन फॉर्मेट बनाया है और घर पे जो आप करोगे, घर पे आप ये वाली आंसर राइटिंग करोगे अड़तीस नंबर वाली, अड़तीस नंबर वाली घर पे करोगे, आधे घंटे का टाइम लगाओगे। अब देखो यहाँ पे मैं आपकी ये पाँच सौ नब्बे शब्दों वाली नहीं बात कर सकता हूँ। यदि यहाँ पे मैं करने लग जाऊँगा ना तो फिर क्या होगा, आप लोगों को फिर प्रॉब्लम होगी, मतलब फिर इतना टाइम हो जाएगा किसी का कुछ। इसीलिए मैंने एक कॉमन प्रोग्राम बनाया है कि आप 125 शब्दों में मेरे साथ लिखिए, यानी ये वाली इन दोनों की नीड आपकी पूरी हो जाएगी, आठ नंबर और सात नंबर की। पर आपको ये वाले क्वेश्चन घर पे लिखने पड़ेंगे इत्मीनान से। bpsc वालों को समझ में आ रहा है ना? देखिए बिल्कुल शब्द सीमा का बिल्कुल प्रभाव होता है। bpsc वाले 125 शब्दों में आंसर राइटिंग करेंगे जब आंसर राइटिंग होगी आपकी, मैं प्रॉपर इंस्ट्रक्शन दूँगा जब आंसर राइटिंग करेंगे हम। इसके बाद अगला आ जाते हैं mppsc वाले। एमपी वाले कौन कौन से हैं? जो एमपी वाले हों एक बार एमपी वाले भी ध्यान से समझे, सबके लिए है। अब ये प्रोग्राम देखो, एमपी वालों के लिए क्या है, यहाँ पे तीन प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। एक तो आपके तीन अंक के क्वेश्चन आते हैं, टोटल तीस क्वेश्चन आते हैं, दस शब्दों में लिखने होते हैं, तो ये पूरा मतलब अति लघुत्तरीय है, फैक्चुअल क्वेश्चन टाइप में होता है ये, ठीक है। दूसरा आपको पचास शब्दों में लिखने वाले बीस क्वेश्चन आते हैं, पांच अंक के, ठीक है। लेकिन आपके दस क्वेश्चन आते हैं दो सौ शब्दों में लिखने वाले, तो bpsc वालों की मैं प्रैक्टिस कराऊँगा दो सौ शब्दों में, नौ मिनट में दो सौ शब्दों की प्रैक्टिस करेंगे mppsc वाले, माफ करिएगा mppsc वालों की ये प्रैक्टिस यहाँ पे होगी। बाकी घर में पचास शब्दों में आप करोगे, आपको दूसरी प्रैक्टिस करनी है पचास शब्दों में। ये तो कंप्लीट फैक्चुअल है आपका प्रोग्राम, है ना, ये कंप्लीट फैक्चुअल है आपका, तो फैक्चुअल वाला आपको नहीं करना है। पचास शब्दों की प्रैक्टिस आप घर पे करोगे, लेकिन दो सौ शब्दों की प्रैक्टिस आप मेरे साथ करोगे। <coughs> यह है एमपी वालों की बात, ठीक है। एमपी वालों के बाद अगले हैं सीजी वाले बात, छत्तीसगढ़ वाले बच्चे। छत्तीसगढ़ में देखो पाँच प्रकार के क्वेश्चन पूछता है आपके, फाइव टाइप के क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ में। पहला टाइप है आपका बाईस क्वेश्चन आते हैं, दो नंबर के, तीस शब्दों में लिखना होता है आपका, ठीक है। तो ये वाला हम अभी यहाँ प्रैक्टिस नहीं करेंगे, ठीक है, ये आपका फैक्चुअल है पूरा, ठीक है। दूसरा क्या है आपके तेरह क्वेश्चन आते हैं साठ शब्दों में लिखने वाले, इसकी भी यहाँ प्रैक्टिस नहीं करेंगे। इसके बाद सौ शब्दों वाले आठ क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद एक सौ पचहत्तर शब्द भी हैं और एक सौ पच्चीस शब्द भी हैं। वैसे एक सौ पच्चीस शब्द का एक ही क्वेश्चन आपका आता है, तो मैं यहाँ पे जो प्रैक्टिस कराऊँगा ना वो एक सौ पच्चीस शब्दों की कराऊँगा, जिससे एक सौ पच्चीस और सौ शब्द इन दोनों का हो जाएगा आंसर राइटिंग। एक सौ पचहत्तर शब्दों को आप घर पे आंसर राइटिंग करेंगे, ठीक है। कॉमन एक सौ पच्चीस शब्द मैंने यहाँ पे आपके लिए हैं, आप एक सौ पचहत्तर शब्दों को घर पे आंसर राइटिंग करेंगे cgpsc वाले, ठीक है। छत्तीसगढ़ वाले बच्चों का फॉर्मेट है ये, ठीक है। तो एक सौ पच्चीस शब्दों में आपकी आंसर राइटिंग रहेगी। इसके बाद अगले हैं ras वाले, राजस्थान वालों में राजस्थान के तीन प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं राजस्थान में।
ras वाले तीन प्रकार के क्वेश्चन होते हैं। एक तो आपके पंद्रह शब्दों में लिखने के आते हैं तो ये फैक्चुअल क्वेश्चन है आपके। एक पचास शब्दों में लिखने आते हैं, एक सौ शब्दों में। मैक्सिमम जो आपका है, आपका सौ शब्दों का है ras का। तो ras वाले सौ शब्दों में मेरे साथ आंसर राइटिंग करेंगे नौ मिनट में, ठीक है। बाकी आपके फैक्चुअल हैं, पर संख्या बहुत ज्यादा है, अड़तालीस क्वेश्चन आते हैं, बताओ अड़तालीस, पच्चीस तो आपके यही हैं, है ना। पेपर वाइज थोड़ा बहुत जो है फ्लक्चुएट भी होते हैं क्वेश्चन। बताइए सही है ना? इस तरीके से हम चीजों को लेकर चलेंगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा। अब जेपी jpsc वाले जितने भी हैं, देखो jpsc वालों के साथ क्या है, दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं। एक तो वस्तुनिष्ठ प्रकार के आते हैं, टिक मार्क वाले। तो वस्तुनिष्ठ वाले 20 प्रश्न आते हैं, दो अंकों का प्रत्येक होता है, और एक आपका होता है 600 शब्दों में लिखने का, ठीक है। 40 नंबर का अंक आता है और 600 शब्दों में, एक ऐसे की तरह है, चार क्वेश्चन आते हैं एक पेपर में। तो आप सोचो, मैं यहां पे तो 600 शब्द नहीं करवा सकता हूं, 600 शब्द आपको घर पे करना है। मैं यहां पे 200 शब्दों वाली प्रैक्टिस कराऊंगा आपको, 200 शब्द लिखने हैं, ठीक है। 200 शब्द जैसे mppsc को लिखना है वैसे jpsc वाले भी लिखेंगे, पर 600 की प्रैक्टिस घर पे जाके करेंगे आप। घर पे जो प्रैक्टिस करेंगे वो 600 शब्दों की करेंगे, ठीक है। क्लियर है सभी को? इसके बाद नेक्स्ट है आपके ukpsc वाले। उत्तराखंड में तो देखो बहुत ज्यादा वर्ड लिमिट का मतलब मैटर है। आ, हाँ ये ukpsc है ना, हाँ देखो ukpsc में क्या है, चार प्रकार के क्वेश्चन आते हैं ukpsc में। थोड़ा सा यूपीएससी स्टाइल पे मतलब नहीं कह सकते हैं, पर यह है कि चेंजेस हुए हैं। एक तो आपके 20 शब्दों में क्वेश्चन आते हैं ukpsc के, 50 शब्दों में आते हैं, एक आते हैं 125 शब्द में, एक आते हैं 250 शब्दों में। तो यहां पे जो आप आंसर राइट करेंगे वो 125 शब्दों को करेंगे, 125 शब्दों को ukpsc वाले, और 250 शब्द आप घर पे करेंगे। ये कहां पे करेंगे, घर पे। तो इस तरीके से ukpsc वाले मेरे साथ 125 शब्दों में करेंगे, घर पे 150। ये आपका घर का है, घर का टास्क है ये आपका, होम टास्क है आपका ये घर का, ध्यान रखना ये घर का है, लिख लो। घर में जो आंसर राइटिंग करना है सेम टॉपिक पे, और सबको अपने अपने ग्रुप पे भेजना है। जो मेरे साथ यहाँ पे लाइव होगा इसका ग्रुप अलग है, लिखना सीखे के नाम से है। बाकी जो घर से, क्योंकि उसकी परमिशन आपकी लाइव टाइम पे ही ओपन होगी, और बाकियों के लिए अलग अलग ग्रुप है, तो उनके ग्रुप में आपको बता दूंगा। ukpsc ठीक है 125 शब्दों में लिखेंगे, jpsc वाले 200 शब्दों में लिखेंगे। घर में आप कितना लिखेंगे, होम होमवर्क है आपका ये घर वाला होमवर्क है 600 शब्दों में लिखने का, और डेली लिखना है दो क्वेश्चन। डेली दो क्वेश्चन लिखोगे ना, डेली दो क्वेश्चन लिखोगे कि नहीं लिखोगे बताओ? डेली दो क्वेश्चन लिखना है, है ना, ये ध्यान रखना। और देखो एक चीज और बताऊं, कुछ लोग ये करेंगे सर मैं तो ये तैयारी भी कर रहा हूं, ये तैयारी भी कर रहा हूं। एक टारगेट चुनो, दो टारगेट के चक्कर में मत रहो, दो टारगेट का अभ्यास नहीं कर सकते हो।
क्या जो jpsc वाले हैं यदि ias की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि वहां पे झारखंड का पेपर कभी इधर आता है कभी उधर आता है, पता ही नहीं होता आ रहा है नहीं आ रहा, तो फिर आप केवल ias की तैयारी पे लगो। jpsc दे देना, ऐसे ही दे देना बिना अभ्यास के। सारा खेल अभ्यास का है। हम अभ्यास की हम हम उसी लेवल पे अभ्यास करेंगे जिस लेवल पे आयोग पूछ रहे हैं, बस उसके अलावा नहीं जाएंगे आंसर राइटिंग में। अब बिल्कुल सिस्टमेटिक कर दिया है पूरा सेगमेंट। ras का आपका सौ शब्दों में आपको लिखना है, मैक्सिमम सौ शब्द है आपके, होमवर्क में पचास शब्द है आपका। ras वालों के लिए शब्द सीमा सबसे कम है, बट इनका फैक्चुअल क्वेश्चन बहुत ज्यादा होते हैं ras के, ठीक है। और इसके बाद cgpsc वालों का एक सौ पच्चीस शब्द का रहेगा आंसर राइटिंग, इससे एक सौ पच्चीस और सौ दोनों कवर हो जाएगा। एस डब्ल्यू में आपका क्या रहेगा, एस डब्ल्यू में आपको एक सौ पचहत्तर शब्दों का रहेगा, ठीक है। होमवर्क आप इसका करेंगे। और mppsc का दो सौ शब्दों में रखा है मैंने, होमवर्क आपका पचास शब्दों वाला है, घर में आपको एक सौ पचास शब्द करना है, क्लास आपकी यहां पे होगी, ठीक है। इसके बाद जो है ये bpsc वालों का एक सौ पच्चीस शब्दों में हम लोग लिखेंगे, ये आपके दोनों इससे कवर हो जाएंगे एक सौ पच्चीस से, आठ नंबर सात नंबर। और होमवर्क आपका साढ़े पांच सौ शब्द, ये पांच सौ नब्बे छह सौ शब्द साढ़े पांच सौ इन तक पहुंचने का प्रयास करना है। और इसके बाद ukpsc वाले जितने भी हैं एक सौ पच्चीस शब्दों में यहां पे लिखेंगे, दो सौ शब्द आपके होमवर्क हैं, ठीक है, होमवर्क लिखेंगे आप। और ये ias वाले एक सौ पचास शब्दों में क्लास में करेंगे और ये आपका होमवर्क है दो सौ पचास शब्द। बताइए सभी को थॉट्स क्लियर हो गए? जो मैं समझाना चाह रहा हूं सभी को क्लियर हो गए कि नहीं? सभी लोग क्लियर हो गए क्या कि अब आंसर राइटिंग कैसे होगा? एसके ड्रीमर जी ऐसा नहीं है, ukpsc में अभी थोड़ा सा बीच में अनियमितताएं हुई हैं, अन्यथा की स्थिति में ukpsc का एग्जाम रहता है प्रॉपर आपका, है ना। अब देखो ये तो है, मतलब प्रॉपर आप तैयारी ओके रखो, आयोग जब एग्जाम लाएगा तब देना और तब निकल जाना, पर आप ये मत सोच के चलो, आप अपनी तैयारी फोकस रखो और दस चीजों पे तैयारी ना करो, एक को करो और एक को अच्छा करो, है ना। उसी की हम देखो, एक को मैं क्यों कह रहा हूं, एक का आंसर राइटिंग करो, एक की टेस्ट सीरीज लगाओ, एक का सिलेबस कंप्लीट करो। दस चीजों के ना तो आप आंसर राइटिंग कर पाओगे, दस चीजों की ना तो टेस्ट सीरीज लगा पाओगे, दस एग्जाम में कुछ नहीं हो पाता, दो भी बहुत मैनेज करना कठिन होता है, क्योंकि फॉर्मेट अलग अलग है ना। आपने देखा ना, जो लोग कहते हैं ias और पीसीएस एक जैसे होते हैं, कहाँ एक जैसे हैं भैया? सबका देखो, कहीं वस्तुनिष्ठ पूछ रहा है, कहीं पे शब्द सीमा कुछ है, कहीं शब्द सीमा कुछ है, तो अलग अलग है भाई फॉर्मेट। अब देखो मैं जो आपको क्वेश्चन दूंगा यहाँ पे, क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बताया है, मैं आपको टॉपिक बता दूंगा, पहले से ही आपके पास टॉपिक रहेंगे, ठीक है, पहले ही पूर्व सूचना रहेगी टॉपिक की कि किन किन टॉपिक पे आपका आंसर राइटिंग होना है, ठीक है। और आप ये टॉपिक तैयार करके आएंगे घर से, और तैयार करके आने के बाद मैं आपके सामने एक क्वेश्चन डिस्प्ले करूंगा। अभी थोड़ा बता रहा हूं कि कैसे पूरा सिस्टम है। जब क्वेश्चन डिस्प्ले करूंगा नौ मिनट का टाइमर भी आपके साथ चलेगा।
जब क्वेश्चन डिस्प्ले होगा तो 9 मिनट का आपके साथ टाइमर भी चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप के बारे में समझ लो, ठीक है। एक तो यहाँ पे क्वेश्चन आएगा और यहाँ पे आपके शब्द सीमा लिखे आ जाएंगे सारे। ये देखिए सारे शब्द सीमा लिख के आ जाएंगे। आपको एग्जाम वाइज यहाँ पे शब्द सीमा अपनी देख लेनी है, ठीक है। सबकी शब्द सीमा यहाँ पे जो यहाँ पे लिखना है संस्थान में, अपनी कॉपी में आप अपने एग्जाम का नाम जरूर मेंशन करोगे, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन अभी हाइड किए दे रहा हूं, इस क्वेश्चन पे आंसर राइटिंग करेंगे। तो ये वाली शब्द सीमा के अकॉर्डिंग ही आपको लिखना है। बाकी जो दूसरी शब्द सीमा रहेगी वो होमवर्क में रहेगी आपके, ठीक है। ये सब होमवर्क में, क्लास में आप 150 शब्द, घर पे ias वाले 250 शब्द। होमवर्क जरूर करना है, होमवर्क जरूर करना है। अब जो ro/aro वाले बच्चे हैं, देखो ro/aro का क्या है, निबंध वाला सेगमेंट रहता है। तो हमारी जो फ्राइडे का दिन रहेगा ना, फ्राइडे हम निबंध किया करेंगे, फ्राइडे टू फ्राइडे हम निबंध किया करेंगे। तो फ्राइडे को आप निबंध वाली क्लास में ro/aro को बेनिफिट रहेगा। फ्राइडे को ही हम पत्र लेखन करेंगे, फ्राइडे को ही हिंदी करेंगे, क्योंकि आपका जीएस लिखित नहीं है, जीएस आपका ऑब्जेक्टिव टाइप है और ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए आप शाम को 7 बजे वाली क्लास में रहोगे तो वो पूरी आपके मेंस और प्री दोनों के लिए है ऑब्जेक्टिव टाइप में, ठीक है। महा रिवीजन सीरीज में ro/aro वाले बच्चे जो हैं, ro/aro वाले शाम को 7 बजे उनका जो महा रिवीजन वाली सीरीज है वो ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट पे पूरा, मतलब आपका वस्तुनिष्ठ प्रकार का जीएस आता है तो वो वहां पे कवर हो जाएगा, प्री प्लस मेंस दोनों का ऑब्जेक्टिव जीएस कवर हो जाएगा। बट जो निबंध वाला सेगमेंट है वो सब फ्राइडे के दिन, निबंध हो गया आपका, एसे हो गया, वो एसे हो गया आपका, पत्र लेखन हो गया, समान हिंदी भी रखेंगे, वो सारी चीजें लेकर के चलेंगे। वो टॉपिक मैंने पहले बता भी रखे हैं कि किस दिन आपका निबंध है, ठीक है। तो ये आरओ वालों के लिए विशेष सूचना है, क्योंकि आरओ वालों को लग रहा होगा आपको ये लिखना नहीं है भाई। यदि कोर आरओ की तैयारी करो लेकिन आप सोचो यूपी पीसीएस आरओ भी कर रहे हैं तो फिर आप लिखिए आप, लेकिन जो लिख रहे हैं वो यूपी पीसीएस के लिख रहे हैं, आरओ के लिए नहीं लिख रहे। आरओ के लिए केवल फ्राइडे टू फ्राइडे क्लास रहा करेगी, जिसमें निबंध, पत्र लेखन और आपका जो है ये रहा करेगा सेगमेंट। बताइए इससे क्लियर रह जाएगा थॉट सभी का। अब अपने एग्जाम वाइज आप लोग मेरे साथ लेकर के चलेंगे और ये आपके लिए बहुत शानदार रहने वाला है। अब आपको सबसे पहला काम जो करना है वो है ग्रुप्स आपको ज्वाइन करने हैं। अभी एनसीईआरटी कर लीजिए, टेलीग्राम आप सभी के पास है, सभी ने टेलीग्राम जरूर कर रखा होगा। ये टेलीग्राम में पूरी आंसर राइटिंग का सेगमेंट आपका चलेगा। टेलीग्राम में देखिए azad ias academy में आपको ये सारे ग्रुप मैंने डाल दिए हैं। देखिए ये सारे ग्रुप आपके azad ias academy ऐप पे मैंने सारे ग्रुप डाल दिए हैं। इनमें से एक ग्रुप आपका लिखना सीखे करके है, ये वाला ग्रुप देखिए, ये ज्वाइन कर लीजिए। ये तो हमारा जब लाइव आंसर राइटिंग होगी, मतलब जब मैं 9 बजे आपको Azad IAS Academy पे लाइव रहूंगा तो उस समय ही परमिशन ऑन होगी, नहीं तो इसमें परमिशन नहीं ऑन होगी। और ये केवल आंसर राइटिंग का ग्रुप है, केवल उत्तर लेखन प्रोग्राम ही रहा करेगा आपका, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना। ये लाइव आंसर राइटिंग है, यानी क्लास के लिए है ये। अब जब आप होमवर्क करेंगे, घर पे करेंगे, तो घर पे एग्जाम वाइज अलग-अलग ग्रुप बने हुए हैं। देखो इसमें ias का एक ग्रुप बना हुआ है, ias exam 2024-25 के लिए, यूपी पीसीएस एग्जाम 2024-25 का, सबकी टेलीग्राम ग्रुप की लिंक पड़ी हुई है। ये पूरे मैसेज को मैं ऊपर लि-, यहाँ पे पिन कर दूंगा और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, तो आप लोग Azad IAS Academy के टेलीग्राम में आकर के इनको ज्वाइन कर लीजिएगा। लेकिन यहाँ पे ये ध्यान रखिएगा कि जो आपका एग्जाम हो उसी को ज्वाइन करिएगा, नहीं कि यूपी पीसीएस वाला bpsc भी ज्वाइन के ले रहा है, bpsc वाला ras का ग्रुप भी ज्वाइन के ले रहा है, ऐसा नहीं चाहिए। मुझे सिर्फ सेपरेट सेपरेट बच्चे चाहिए। ias वाला ias में आए, यूपी पीसीएस वाला यूपी पीसीएस में आए, इसमें अलग-अलग ग्रुप है। देखो ias का ग्रुप है, यूपी पीसीएस का ग्रुप है, सेवनटीन्थ bpsc वाले बच्चों का ग्रुप है, mppsc का ग्रुप है, cgpsc का ग्रुप है, ras वालों का भी ग्रुप अलग है, jpsc का अलग है, ukpsc का अलग है। और सुबह करंट अफेयर सेशन होता है तो करंट अफेयर्स का ग्रुप अलग है, और सेल्फ स्टडी वाला भी एक मैंने ग्रुप बना दिया है। तो ये ग्रुप्स हैं आपके, इसमें से आप अपने एग्जाम वाला ग्रुप ही ज्वाइन करना सारे लोग, एग्जाम के अलावा ग्रुप ज्वाइन मत करना, ठीक है। ग्रुप मैंने यहाँ पे दे दिए। तो जो आप होमवर्क करेंगे, जैसे होमवर्क में मैंने आपको बताया कि एक शब्द सीमा आप घर पे लिखेंगे, उसका पीडीएफ बनाइए, यहाँ पे परमिशन हमेशा ऑन रहेगी क्योंकि ये डिस्कशन ग्रुप बनाए गए हैं आप लोगों को, आप इसमें डिस्कस कर सकते हैं, सब कर सकते हैं। पर लिखना सीखें एक लाइव ग्रुप है जिसमें मैं आपकी कॉपी चेक करता हूं, ठीक है। वो लाइव ग्रुप जो है, कॉपियां आपकी लाइव सेशन में ही चेक होंगी, ध्यान रखना। कॉपियां यहाँ पे है लाइव सेशन में, और यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो जो लिखेंगे सबकी कॉपियां आप देख पाओगे। और जो आपके ये वाले ग्रुप हैं, यहाँ पे आप कॉपी भेजेंगे, वैसे मैं कॉपी सबकी देखूंगा, ठीक है। और आपकी कॉपी में यदि मुझे जरूरत पड़ेगी तो मैं किसी क्लास में आकर के बोलूंगा भी, लेकिन ये कॉपियां आप लोग एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं। प्रॉपर एक ग्रुप स्टडी का एक इकोसिस्टम हमारा डेवलप होगा इन ग्रुपों से। तो ये ग्रुप है, जिनको नहीं पता हो अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग ही ग्रुप को ज्वाइन करिएगा, एग्जाम के अकॉर्डिंग ही ग्रुप को ज्वाइन करिएगा। यस साहू जी कह रहे हैं सर cgpsc प्रीलिम्स को केवल 4 महीने बचे हैं सर, अभी से आंसर, अभी से आंसर राइटिंग करें। एग्जाम होने के 1 महीने पहले तक उत्तर लेखन करना है, मेंस ही सब कुछ है। पहले ये बैठाओ, जब तक ये नहीं बैठाओगे ना तो पीटी आपको मार देगा। सब पीटी की ही तैयारी करना है, पीटी के भी तैयारी करो, लेकिन आप क्या 2 घंटे मेंस के लिए नहीं दे सकते? हाँ, 2 घंटे मेंस के लिए नहीं दे सकते। एक क्वेश्चन आंसर राइट करना है, कोई एक सब्जेक्ट पढ़ लेना है, मेंस को भी तो टाइम देना ना भाई। प्री के बाद कैसे कर लोगे? प्री के बाद तो टाइम ही नहीं रहता है आपके पास, वहां तो रिवीजन करने का टाइम रहता है बस, वहां पे चालू करोगे क्या आंसर राइटिंग? अभी करना है उत्तर लेखन, है ना। प्री के पहले हम कोई चांस नहीं लेने वाले।
यूकेपीएससी की परमिशन ऑन हो जाएगी, जिनकी परमिशन ऑफ है वो सारी परमिशन ऑन हो जाएंगी, आप निश्चिंत रहिए, है ना, वो सब मैं ऑन कर दूंगा। जो डिस्कशन ग्रुप है, जितने डिस्कशन ग्रुप हैं उन सब की परमिशन ऑन रहेगी। जितना ये केवल लिखना सीखे की परमिशन तब ऑन होगी जब मैं यहाँ पे लाइव सेशन कराऊंगा, तब मैं परमिशन ऑन करूंगा, क्योंकि उसमें मुझे रेगुलेट करना पड़ता है कॉपियों को लेकर, नहीं तो फिर तो आप कॉपी भेजो ही ना, फिर आपको लगेगा परमिशन ऑन है फिर कभी भी भेज दें, वो कॉपियां चेक करनी है ना, इसलिए मैंने सिस्टम बना रखा है। हाँ, इसमें किसी भी टाइम पे आप जो है, ये वाले में तो जो लिखना सीखे हैं ना, इसमें आप क्लास के टाइम पे कॉपी भेज पाओगे लिखना सीखे में, लेकिन जो आपके एग्जाम वाले ग्रुप बने हुए हैं, ias का, यूपीपीसीएस का, bpsc का, mppsc का, इनमें जब आप होमवर्क करोगे, घर पे ही लिखोगे, तब आप यहाँ पे कॉपी भेज पाओगे। ये है सिस्टम। और कॉपी जरूर भेजना है, ठीक है। कॉपी मतलब ये तो मैं अब होने नहीं दूंगा आपको, इतना मतलब आपको आलस्य नहीं आने दूंगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सूरज कुमार जी, bpsc का बुक लिस्ट आज आ जाएगा आपका, शाम तक आजाद पब्लिकेशन के चैनल पे आ जाएगा, बिल्कुल निश्चिंत रहिए। देखो आजाद पब्लिकेशन के चैनल पे आपको बुक्स वगैरह को लेकर मैं पूरी जानकारी वहां पे अवेलेबल कराता हूं। ro/aro का आज एग्जाम का वो भी आना है, है ना, तो उसके बारे में चलो बाद में बता दूंगा। तो ये तो पूरा मैंने प्लान बनाया। अब मुझे एक बार बताओ कि क्या ये बेहतर है, है ना, इस तरीके से लेकर चलेंगे तो शायद मुझे लगता है बेस्ट रहेगा। आप एक काम होमवर्क में कर लेंगे, इससे आपकी कंप्लीट आंसर राइटिंग होगी और एग्जाम ओरिएंटेड हमारी आंसर राइटिंग होगी, है ना, एग्जाम ओरिएंटेड आंसर राइटिंग रहेगी। क्वेश्चन उस तरीके के होंगे जो सभी एग्जामों में पूछे जाने वाले होंगे, जीएस के और एसए के, ठीक है। एसए में भी बता दूंगा, एसए में भी अलग-अलग शब्द सीमा है ना, तो ये ध्यान रखना है। पहले एक बार सब लोग बताओ, किसी को कोई इसमें संशोधन कराना हो, कुछ डाउट हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो वो मुझे बता सकता है यहाँ पे। एक बार आप में से जो भी बच्चे कुछ डाउट में हो वो बताएं, किसी भी प्रकार का डाउट हो आपको। होमवर्क वाला देखो एजे राजपूत जी, मैं क्लास में यहां पे जो भी क्वेश्चन देके जाऊंगा उसका मैं आंसर फॉर्मेट पहले ही बताऊंगा कि कितने शब्दों में इंट्रोडक्शन लिखना है, कितने शब्दों में आपको जो है आ, कितने शब्दों में मेन बॉडी लिखना है, निष्कर्ष में क्या लिखना है। मैं पहले अब क्वेश्चन जब आपको डिस्प्ले करूंगा ना, डिस्प्ले करने के बाद ही मैं पहले उसका दो मिनट में आंसर बताऊंगा कि ये लिखना है। इसके बाद या क्वेश्चन के बाद जब आप लिख लोगे, लिखने के बाद मतलब दोनों चीजें हो सकती हैं, पहले क्लू दे दूं या बाद में दे दूं, फिर उसके बाद आप लिखोगे, लिखने के बाद मैं आपकी कॉपी चेक करूंगा। समझ रहे हो बात को? आंसर फॉर्मेट यहां पे मिलेगा लाइव क्लास में, बाकी आप घर पे लिखोगे वो आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। घर पे लिखने की सबकी जिम्मेदारी है। अब ये आपको ध्यान रखना है। देखो मैं जितना करा सकता हूं मैं करवा रहा हूं, मैं घर पे आप लोगों के कलम पकड़ के आपको लिखवाने नहीं आऊंगा, ध्यान रखिएगा इस बात को, ये काम आप ही को करना है। तो देखिए आप लोगों के जो आ, रणबीर कुमार जी कह रहे हैं मेरे पास मोबाइल नहीं है, तो किससे कर रहे हैं भाई, बिना मोबाइल के क्लास कर रहे हैं आप। प्रीति सिंह जी कह रहे हैं सर ये बहुत बढ़िया है। शैली बोरा जी कह रहे हैं सर आप डाइट प्लान के लिए पढ़ाई करनी है अभी, डाइट प्लान के चक्कर में नहीं पढ़ना है, इतना खाइए जिसमें स्वस्थ रहें आप लोग, है ना। जो बता दूंगा वो खा लोगे क्या रेगुलर? देखो एक चीज बताऊं, अभी आप लोग बैचलर लाइफ में हो, बैचलर लाइफ समझ रहे हो, अभी जीवन में इतना सिस्टमेटिक लाइफ नहीं हो सकती आपकी कि आप पूरे दिन कैलोरी काउंट करो, आप पूरे दिन ये काउंट करो। रफली देखो एक चीज पता होनी चाहिए, पूरे दिन पानी पीना है, ठीक है, मन लगा के पूरे दिन दो तीन चार बोतल पांच बोतल चार लीटर पानी पियो मन लगा के। बेसिक सी डाइट प्लान बता रहा हूँ। चार लीटर, एक फ्रूट्स कोई भी रख लो, कोई भी फ्रूट्स जो आपको पसंद हो, बनाना खाना है बनाना खाइए, सेब खाना है सेब खाइए, थोड़ा बहुत है ना, एक फ्रूट कोई भी रख लो। सुबह मॉर्निंग में मेरी करंट अफेयर्स की क्लास के बाद खा लिया करो, खाने के बाद बढ़िया टहल लिया करो उसी टाइम पीरियड पे, ठीक है, कोई भी रख लो। और इसके बाद फ्रूट के बाद फिर आराम से इत्मीनान से जो भी मिल जाए नाश्ते में सब बढ़िया है, जो नाश्ते में मिल जाए, कोई तय नहीं कर सकते ना आप लोग, अभी कमा थोड़ो ना रहे हो कि आप जो है ये खरीद के लाओगे वो खरीद के लाओगे, इतनी सारी डाइट करोगे, है ना, इतना मैनेज करने का टाइम नहीं है आपके पास, पूरा दिन खाते ही रहोगे। कोई कुछ लोग कहते हैं पूरे दिन दस बार खाना चाहिए, अरे दस बार खाने का टाइम है क्या आपके पास? इतना समय थोड़ा ना है, पढ़ना चाहिए दस बार, दस घंटे पढ़ने की प्लानिंग है। खाने में जो आपको, और ऐसा रहे बहुत मतलब हेल्दी खाइए, थोड़ा सा कचरा मत भर लीजिए पेट में कि कुछ भी कचरा खा रहे हैं। हाँ हाँ मैं बोल रहा था, मैं बता भी दूंगा, मैंने डाइट प्लान पे वीडियो बना भी रखा है, बट ठीक है मैं एक सेपरेट वीडियो में बता दूंगा डाइट प्लान, कोई टेंशन नहीं है। जो मेरा डाइट प्लान है मैं वही आपको सजेस्ट कर लूंगा, आप कस्टमाइज कर लीजिएगा। बट मुझे पता है स्टूडेंट लाइफ में बड़ा मुश्किल है ये, इतना है नहीं ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। देखो सभी को मैं जो यहाँ पे टॉपिक दूंगा उसी टॉपिक पे आंसर राइटिंग आपको करना है, बाकी आप घर पे अदर से कुछ एफर्ट कर रहे हैं तो वो भी करते रहिए, उसके लिए मैं कोई भी वो नहीं कह रहा हूं। निखिल प्रीत जी सर मेरा <laughs> निखिल प्रीत जी कह रहे हैं सर मेरा पेट बाहर आ रहा है, तो मेरा पेट बाहर आ रहा था बट अब सही है। <laughs> थोड़ा बहुत कंट्रोल करो खाने पीने में, बाकी पेट का क्या है वो तो अपने हिसाब से आता जाता रहेगा। हाँ जीरो लेवल से पढ़ाऊंगा मैं, जीरो लेवल से आंसर राइटिंग आपकी करवाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जो मिल जाए खाओ पियो, ज्यादा चक्कर में मत पड़ो।
शब्दों को काउंट करना, मैं जब कोई आंसर राइटिंग की कॉपी आएगी ना तो उसमें बताऊंगा आपको शब्दों को कैसे काउंट करना है। ठीक है, तो ये आपका जो है फॉर्मेट हो गया। इस तरीके से आंसर राइटिंग अब आप हमारे साथ करेंगे, आपको मजा भी आएगा, आनंद भी आएगा। एक बार टॉपिक फिर से बता देता हूं अगेन, अभी जो आगामी टॉपिक है वो टॉपिक की लिस्ट आप लोगों को पिछले उसमें मैंने बताई थी। टॉपिक मैं पहले से बता दूंगा, इन्हीं टॉपिक पे आपकी आंसर राइटिंग हुआ करेगी, ध्यान रखना इस बात को। ठीक है, क्लियर है सभी को? कोई भी डाउट होता है मुझे कमेंट सेक्शन में पूछें।